नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Mahesh Prajapati में। इस वीडियो में आपको टेंथ क्लास का हिंदी मीडियम का एक इंग्लिश चैप्टर है जिसका मैं हिंदी ट्रांसलेशन या हिंदी अनुवाद बताना है, जो है exercise 3.2 a lesson in life from a beggar. बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है जिसको पढ़ के आपको बहुत ही मजा आने वाला है। तो इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए। यदि हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में दी गई बेल बटन जरूर दबाइए, जिससे कि आने वाले एजुकेशनल, मोटिवेशनल और एजुकेशनल टिप्स की वीडियो लगातार आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। देखिए, जैसे चैप्टर का नाम है a lesson in life from a beggar, इसका मतलब ये होता है कि भिखारी से जीवन में एक सीख। मतलब कि जो इसकी पाठ, जो ये चैप्टर है, इसकी जो राइटर है, लेखिका हैं, उन्होंने भिखारी से अपनी ज़िंदगी में क्या सीखा वही इन्होंने यहाँ पे बताया है। बहुत ही अच्छी कहानी है, इसको ध्यान से देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है, Meena is a good friend of mine. Meena मेरी बहुत ही अच्छी दोस्त थी। माइन मीन्स क्या होता है, मेरा। ओके, गुड मीन्स अच्छा जानती हैं। मीना मेरी बहुत अच्छी सहेली थी। And she is an L I C officer earning a good salary. और वह एल I C के, L I C of India जानते ही होंगे, L I C of India, हाँ चलिए, वह एल I C की क्या थी, बहुत ऑफिसर थी और बहुत ही अच्छी सैलरी कमाती थी, बहुत ही अच्छी इनकम, मतलब उसकी पगार जो थी, जो उसका वेतन था, बहुत ही अच्छा था। But there was always something strange about her, लेकिन उसके बारे में कुछ ऐसी अजीब सी बात थी जो कि मुझे अजीब, उसके बारे में कुछ ऐसी बात थी जो मुझे अजीब लगती थी। होता है किसी किसी के, किसी से मिलते हैं हम लोग तो हमको अजीब लगता है, तो वो अजीब लगता था वो। She was forever unhappy, वो हमेशा दुखी रहती थी, नाखुश रहती थी। अनहैप्पी मीन्स हैप्पी का अपोजिट, मतलब हमेशा दुखी रहती थी, उदास रहती थी। Whenever I met her, जब भी मैं उससे मिली, I would start to feel depressed. जब भी मैं उससे मिली मुझे भी कैसा फील होने लगा, अपने आप में दुख या उदासीनता या तो तनाव फील होने लगा, अपने आप को टेंस फील करने लगी। होता है ना, अगर हम किसी खुश इंसान से मिलते हैं तो हम भी अपने आप को खुश समझते हैं, अगर किसी दुखी इंसान से महसूस करते हैं तो हम भी दुखी महसूस होने लगता है, हमें भी दुख ऐसा फील होने लगता है। It was as though her gloom and cynicism had a way of spreading to other. इसी तरह जब भी इसका दुख और इसकी जो उदासीनता थी वह क्या होती थी, फैलते रहती थी। देखिए क्या होता है, अगर कुछ चीज़ें, अगर आप खुश हैं तो आपके आसपास के परिसर में क्या है, आपकी खुशियाँ फैलेंगी। लेकिन आप जब दुखी हैं, उदास, उदास हैं, तो आपकी जो उदासीनता है वह आप आसपास में फैलने लगी। तो इसकी जो ग्लूम है, जो इसका दुख है, जो इसका उदासी है और सिनिसिज्म उदासीपन है, यह फैलने लगता था, दूसरे को भी होने लगता था। इस तरह दूसरे लोग भी उदास होने लगते थे। She never had anything positive to say or any subject or about any person. वह किसी भी विषय के बारे में या किसी पर्सन के बारे में कभी भी उसको पॉजिटिव बोलने का नहीं था, मतलब कभी भी सकारात्मक नहीं बोलती थी। किसी व्यक्ति को ले लीजिए या किसी विषय को ले लीजिए, हमेशा वह क्या बोलती थी, नकारात्मक ही, निगेटिव ही बोलती थी।
For instance I might say to her, Meena did you know Rakesh has come first in his class. अगर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए, इंस्टेंस माने एग्जाम, उदाहरण के लिए मान लीजिए अगर मैंने मीना से कहा कि मीना क्या तुझे पता है, क्या तू जानती है कि राकेश अपने क्लास में अपने हाँ अपने स्कूल में फर्स्ट आया है, अगर मैंने ऐसा पूछा तो मीना का जवाब क्या होता है? Meena's immediate response would be to to belittle the achievement. उसके अचीवमेंट को थोड़ा सा कम करते हुए वह तुरंत जवाब देती है। क्या जवाब देती है? नेचुरली, स्वाभाविक है, his father is a school teacher, क्योंकि उसके पिताजी स्कूल के टीचर हैं तो, तो फर्स्ट आएगा ही। She would say, इस तरह वह कह देती थी। मतलब कि उनका उसका कहना का ये मतलब था कि अगर उसके पिताजी स्कूल के टीचर हो तो फर्स्ट आएगा ही, ऐसा थोड़ी होता है। चलिए आगे। If I said, अगर मैं कहती थी Meena Shweta is a very beautiful girl isn't she, मैं मीना से कह, मैं मीना से कहती थी मीना श्वेता बहुत ही अच्छी लड़की है, बहुत ही सुंदर लड़की है, नहीं है क्या? तो मीना क्या रिप्लाई देती थी वो सुनिए। Meena would be pessimistic. Pessimistic मतलब फिर से वह निराश हो जाती थी, फिर से वह निगेटिव बात सोचने लगती थी। इसमें कौन सी निगेटिव, देखिए जो पॉजिटिव पर्सन होते हैं वह हर चीज़ों में पॉजिटिव निकालते हैं और जो निगेटिव सोचने वाले होते हैं हर चीज़ों में निगेटिव ही निकालते हैं। तो यहाँ पे उसने क्या किया, निगेटिव निकालना शुरू कर दिया। उसने क्या किया, उसने जवाब दिया when a pony is young, जब एक पॉनी, पॉनी मीन्स क्या होता है, जो घोड़े का बच्चा होता है उसको बोलते हैं पॉनी। जब पॉनी एक छोटा होता है, ही लुक्स हैंडसम, बहुत सुंदर दिखता है। It is age that matters, वह एज का सब कुछ एज के ऊपर है। वेट फॉर सम टाइम्स, कुछ समय के लिए रुक जा। Shweta will be uglier than anyone you know, जैसा कि तू जानती होगी श्वेता बहुत ही कुरूप हो जाएगी, मतलब श्वेता का चेहरा बहुत ही ख़राब हो जाएगा, तू रुक जा कुछ समय के लिए, तू देखना। मतलब इस तरह वह, वो, अ, निगेटिव जवाब दे देती थी। Meena it's a beautiful day, Meena आज दिन कितना सुंदर है, आज दिन कितना अच्छा है। Let's go for a walk, चल चलते हैं वॉक के लिए चलते हैं, चल थोड़ा टहल लेते हैं। मैंने जब मीना से ऐसा कहा तो मीना ने क्या जवाब दिया सुनिए। No the sun is too hot and I get tired if I walk too much. नहीं सूरज बहुत, हाँ बहुत, सूरज बहुत गर्म है, मतलब आज बहुत गर्मी है और मैं थक जाती हूँ। हाँ I get tired if I walk, अगर मैं ज़्यादा चलती हूँ तो मैं थक जाती हूँ। Besides who says walking is good for health, और इसके बावजूद वो एक और कहती थी कि कौन कहता है कि ग-, चलना से, चलना सेहत के लिए अच्छा होता है। There is no proof, यहाँ तो कोई प्रूफ भी नहीं है कि चलना सेहत के लिए अच्छा है या नहीं है। वह इस तरह देखिए हर बातों में क्या करती है, निगेटिव ही, अ, अ, विचार अपना प्रस्तुत करती है।
That was Meena, ये वही मीना थी। She stayed alone in an apartment as her parents lived in Delhi. मतलब वह यहाँ अपने अपार्टमेंट में, इस अपने घर में अकेले ही रहती है क्योंकि उसके पेरेंट्स दिल्ली में रहते हैं। She was an only child and had the habit of complaining about anything and everything. वह अपने माँ बाप की एकलौती औलाद थी, जिसकी वजह से उसकी आदत थी कि हर बात के लिए, हर चीज़ के लिए क्या करना, शिकायत करना। देखिए, किसी भी माँ बाप की अगर एक ही औलाद होती है तो सारा लाड़ प्यार उस बच्चे को देते हैं, जिसकी वजह से वो बच्चा अगर कुछ भी बताता है तो वह क्या करते हैं, उसको मानते हैं। तो उसी तरह बच्चे की आदत हो जाती है कि हर बात में क्या करना, कंप्लेन करना। अगर आप भी अपने माँ बाप के अकेले हैं तो ऐसा बुरा मत मानिएगा, लेकिन ऐसा होता है, मैंने भी देखा है। तो यहाँ पे मीना की आदत क्या हो गई है कि हर बात में, हर चीज़ में क्या निकालना, कंप्लेन निकालना, शिकायत करना। आगे देखिए क्या है, naturally she wasn't a very pleasant company and nobody wanted to visit her. और स्वाभाविक रूप से इसकी वजह से उसे कोई अच्छा दोस्त यार नहीं मिला, कोई अच्छा समूह नहीं मिला, किसी अच्छे की कंपनी नहीं मिली लोगों की। And nobody wanted to visit her, इसके इसी स्वभाव की वजह से इसके पास कोई मिलने भी नहीं आता है। Then one day, एक दिन की बात है, Meena was transfer to Bombay and soon we all forget about her. जल्दी ही मीना क्या है, बॉम्बे में, मुंबई का नाम पहले बॉम्बे था तो बॉम्बे में ट्रांसफ़र हो गई, जिसकी वजह से हम उसको भूल गए। कोई भी दोस्त यार रहता, अगर कुछ समय हमारे पास रहता, साथ रहता, उसकी यादगार बनी रहती, लेकिन वह जब दूर चले जाता है तो धीरे धीरे हम क्या होते हैं, अपने कामों में लिप्त हो जाते हैं और उसे भूल जाते हैं। उसी तरह वह जब बॉम्बे में ट्रांसफ़र हो गई तो हम भी उसको क्या हो गए, भूल गए। अब आगे देखते हैं, Many years later I found myself caught in the rain at Bombay's Flora Fountain. कई साल के बाद, मैंने इसमें मतलब कई साल के बाद मैंने अपने आप को बॉम्बे के फ्लोरा फाउंटेन, जो बॉम्बे मुंबई है, मुंबई के फ्लोरा फाउंटेन में मैं अपने आप को एक बरसात में पाई। मतलब बहुत ज़्यादा बरसात हो रही थी और फ्लोरा फाउंटेन में मैं रुक गई, वहाँ बहुत ज़्यादा बरसात हो रही थी उस समय। It was pouring and I didn't have an umbrella. बहुत ज़्यादा बरसात, पोर मीन्स क्या होता है, उड़ेलना, गिराना होता है, लेकिन यहाँ पे बरसात से रिलेटेड है, मतलब बहुत मूसलाधार बरसात हो रही थी। And I didn't have an umbrella, और मेरे पास छाता भी नहीं था। I was standing near Akbar Rally, a popular department store. और एक मैं, अ, बहुत बड़ा डिपार्टमेंट था, बहुत ही फेमस प्रसिद्ध डिपार्टमेंटल स्टोर था, जो कि जिसका नाम था अकबर रैली, वहाँ पे मैं खड़ी थी, उसके पास में खड़ी थी। Waiting for the rain to subside, और वेट कर रही थी कि कब यह बरसात कम हो जाए। सबसाइड मीन्स कम होना या घटना या स्टॉप होना, कब यह रुक जाए उसका मैं इंतज़ार कर रही थी। सडनली I spotted Meena, अचानक मेरी नज़र मीना पर पड़ी। My first reaction was to run, मेरा पहला रिएक्शन ये था कि मैं यहाँ से भाग जाऊँ। Even in that pouring rain, भले इतनी बरसात हो रही थी लेकिन मैं सोच रही थी इस मूसलाधार बरसात में ही मैं भाग जाऊँ, वरना क्या होगा, देखिए क्या होगा।
I was anxious to avoid being seen by her, और मैं थोड़ा सा डर रही थी, चिंतित हो रही कि कहीं मीना मुझे देख न ले। क्यों? Having to listen to her never ending complaint, अगर उसने मुझे देख लिया तो उसकी कभी न ख़त्म होने वाली शिकायत फिर से क्या हो जाएगी, शुरू हो जाएगी। वो मिलेगी, लगेगी इसकी शिकायत करने, उसकी शिकायत करने, इसकी वजह से मैं थोड़ी सी चिंतित हो गई कहीं वो मुझे देख न ले। हाउएवर I couldn't escape, लेकिन क्या बताएँ, मैं भाग नहीं सकी, मैं बच नहीं सकी। स्केप मीन्स क्या होता है, बचना, मैं बच नहीं सकी। She had already seen me and caught hold of my hand warmly, उसने मुझे पहले ही देख लिया था और उसने मेरे हाथ को प्रेम से, प्रेम पूर्वक मेरे हाथों को पकड़ लिया। What's more she was very cheerful, और क्या बताऊं, सबसे बड़ी बात यह कि बहुत ही वह खुश थी। लेकिन जब भी पहले मैं मिलती थी कैसी थी वह, हमेशा दुखी रहती थी, हमेशा उदास रहती थी। चलिए आगे। Hey I am really excited, it's nice, nice to meet old friends. Hey मतलब उसने, मीना ने कहा कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं अपनी पुरानी सहेली से मिल रही हूँ। What are you doing here, तुम यहाँ पे क्या कर रही हो? उसने राइटर से पूछा कि आप यहाँ पे क्या कर रही हो। तो राइटर ने क्या एक्सप्लेन किया, I explain that I was in Bombay on an official work. तब मैंने उससे बताया कि मैं बॉम्बे में आई हूँ अपने कुछ कार्यालयी वर्क से, कुछ कार्यालय के मेरे काम है जिसकी वजह से मैं मुंबई में आई हुई हूँ। Then stay with me tonight, she said. Meena ने तुरंत कहा कि तो आज रात मेरे साथ रुक जाओ। Let's chat, चलो बातें करेंगे, गप्पा करेंगे। Do you know that old friends and memories are precious and rare. क्या तुझे पता है कि जो पुराने दोस्त होते हैं उनकी जो यादें होती हैं बहुत ही मूल्यवान और बहुत ही दुर्लभ, रेयर मीन्स दुर्लभ, रेयरली बोलते हैं जिसको, रेयर, बहुत ही दुर्लभ होती हैं, बहुत ही मूल्यवान होती है। क्या तुझे पता है? यह कौन कह रहा था? मीना कह रही थी। I couldn't believe it, मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा था कि यह मीना है। वाज दिस रियली मीना, क्या वही री-, वही मीना है? मुझे विश्वास नहीं हो रहा था। I pinched myself hard to be sure it wasn't a dream. मैंने अपने आप को एक चिमटी लिया, चिमटी काटते हैं अपने आप को, मैंने एक चिमटी लिया कि मैं कहीं स्वप्न तो नहीं देख रही हूँ, मैं कहीं सपना तो नहीं देख रही हूँ, ये वही मीना है जो कि आज ऐसी ऐसी बातें कर रही है। But Meena was really standing there, लेकिन री-, मीना रियल में वहाँ पे खड़ी थी, right in front of me, मेरे सामने खड़ी थी, एंड स्क्वीजिंग माई हैंड्स, और मेरे हाथों को क्या करी, दबा रही थी। मतलब मेरे हाथ को पकड़ के रखी थी, वह दबा, स्क्वीज मीन्स दबाना होता है, निचोड़ना, तो मेरे हाथों को वह दबा रही थी। Smiling and yes she did look happy, और हाँ मुस्कुरा रही थी, और सबसे बड़ी बात है कि वह हैप्पी दिख रही थी, खुश दिख रही थी। In the Three years she had been in Bangalore, पिछले तीन साल से वह बेंगलोर में रह रही थी। I had never once seen her smiling like that, मैंने आज तक कभी भी उसको इस तरह मुस्कुराते हुए नहीं देखा था। A few strand of grey in her hair reminded me that years has passed, और उसके बालों में कुछ भूरे बाल देखने के बाद मुझे समझ में आ गया, मुझे याद आ गया कि कई साल बीत गए, मतलब हमको उससे मिले हुए कई साल बीत गए। कैसे पता चला? उसके जो बाल भूरे हो गए थे उसकी वजह से पता चल गया। There were a few wrinkles in her face, और उसके चेहरे पे कुछ झुर्रियाँ भी आ गई थी। But the truth was that she looked more attractive than ever before, लेकिन सच्ची बात यह बताऊँ कि वह पहले की अपेक्षा बहुत ही आकर्षक, बहुत ही सुंदर दिख रही थी। Finally I manage to say, अंत में मैंने उससे कह दिया, no Meena, I can't stay with you tonight, आज मैं तेरे साथ रात को नहीं रुक सकती हूँ। क्यों? आगे बताया, I have to I have to attend a dinner, क्योंकि मुझे कहीं डिनर पे जाना है। Give me your card and I will keep in touch with you, मुझे अपना कार्ड दे दो और मैं तुम्हारे साथ में संपर्क में बनी रहूँगी। I promise, मैंने उससे वादा किया। For a moment Meena look disappointed, कुछ समय के लिए नी-, मीना थोड़ा सा निराश हो गई। डिसअपॉइंट मीन्स निराश होना। Let's go and have a tea at least, चलो कम से कम चाय तो लेते हैं, चाय तो पी लेते हैं। सी इंसिस्टेड, उसने आग्रह किया, हट किया कि चलो कम से कम इतने दान, इतने दिन के बाद मिले हैं, चाय तो पी लेते हैं। बट मीना it's pouring, नहीं मीना लेकिन बरसात हो रही है। मैंने बोला बट मीना ये तो बरसात हो रही है, कैसे जाएंगे हम लोग। सो what, क्या हुआ? मीना ने कहा तो क्या हुआ, will buy an umbrella and then go to the Grand Hotel she said. उसने कहा कि हम लोग छाता खरीद लेंगे और एक ग्रैंड होटल में जाएंगे। ग्रैंड मीन्स यहाँ बड़ा भी हो सकता है, बट यहाँ पर होटल का नाम है ग्रैंड होटल, आइसिंग हो सकता है, तो ग्रैंड होटल में जाएंगे, उसने ऐसा कहा। We won't get a taxi in this rain, I grumble. और मैंने भुनभुनाया, मैंने धीरे से बोला कि अरे यार इतनी तेज़ बरसात में हमें टैक्सी भी नहीं मिलेगी। सो what will walk, हम लोग चल के जाएंगे। तो क्या हुआ, हम लोग चल के जाएंगे। मीना मतलब यहाँ पे हट कर रही है कि चाय पीने जाना ही है, तो उसने बोला कि हम चल के जाएंगे। I was very surprise, मुझे बहुत ही आश्चर्य हो रहा था। This wasn't the same Meena I had known, मुझे आश्चर्य होता कि वही, हाँ, वो उस तरह की मीना नहीं थी जिसको मैं जानती थी। Today she seemed ready to make any number of adjustment, आज वह लग रही थी कि वह सब तरह के एडजस्टमेंट कर लेती है, अपनी ज़िंदगी को एडजस्टमेंट करके वह चला लेती है। We reached the Grand Hotel drenched, और ग्रैंड होटल जो था वहाँ पे हम भीगे, ड्रेंच माने भीगे हुए, भीगे हुए गीले हुए हम पहुँच गए। By then the only thought in my mind was to find out who or what had brought about such a change in the pessimistic Meena had known. तब मेरे मन में केवल एक ही विचार चल रहा था, वही एक ही, एक ही बात मैं खोज रही थी कि कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि इतना निराशावादी, इतना उदासीन जो मीना थी उसमें चेंजेस ला दिया, कौन सी ऐसी बात है उसने चेंजेस ला दिया, वही मैं खोज रही थी, पता लगा रही थी, यही मेरे मन में चल रहा था। I was quite curious, मैं यह जानने के लिए बहुत ही उत्सुक थी। क्यूरियस मीन्स उत्सुक, बहुत ही उत्सुक थी।
Tell me Meena, is there any a prince charming who had manage to change you so? Meena मुझे बताना, क्या तेरी ज़िंदगी में कोई राजकुमार आ गया है, कोई मोहक राजकुमार आ गया है जिसने तेरी ज़िंदगी बदल दी है? Meena was surprised by my question. Meena मेरे क्वेश्चन को सुन के सरप्राइज हो गई और उसने कहा no there isn't anyone like that. नहीं यार, ऐसा कोई नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। She said, उसने कहा ऐसा कुछ भी नहीं है। Then what's the secret of your energy, I asked like Tendulkar does in the advertisement. जैसे विज्ञापन में सचिन तेंदुलकर बोलते हैं, वैसे ही मैंने उससे पूछ दिया कि तेरे इस एनर्जी का क्या राज है, तेरे जो में अंदर जो उत्साह ऊर्जा आई है इसका क्या राज है। आप लोग तो सुने होंगे ना एडवर्टाइजिंग सचिन तेंदुलकर का, वैसे मैंने यहाँ पे पूछ दिया उससे। She smile, a beggar change my life. उसने मुस्कुराकर कहा कि एक भिखारी ने मेरी ज़िंदगी बदल दिया। I was absolutely dumbfounded and she could see it. और मैं एकदम पूरी तरह आश्चर्यचकित हो गई, स्तब्ध हो गई और वह मुझे देखने लगी। Yes a beggar, she repeated. हाँ, उसने कहा हाँ, एक भिखारी ने मेरी ज़िंदगी चेंज कर दी। As if to assure me, और टू एश्योर मतलब उसने मुझे विश्वास दिलाया, इससे विश्वास दिला के बोली कि हाँ एक भिखारी ने मेरी ज़िंदगी बदल दी है। He was old and used to stay in front of my, अब उसने कहना शुरू किया, वह बोल रही कि हाँ वह एक बहुत ही बुढ़ा व्यक्ति था जो कि मेरे घर के सामने, in front of my house, मेरे घर के सामने रहता था। With his five year old granddaughter, अपनी पाँच साल की पोती के, ग्रैंड डॉटर मीन्स पोती के साथ में रहता था, पाँच साल की पोती के साथ में मेरे घर के सामने रहता था। एज you know, जैसा कि तुम जानती हो, I was a chronic pessimist, तुम्हें पता ही है कि मैं बहुत पुरानी निराशावादी हूँ। I use to give my left over to this beggar every day. जो भी मेरा बचा खुचा रहता था, जो भी घर का खाना में जो बचा रहता है, लेफ्ट ओवर रहता था, मैं उसको हर दिन दे देती थी। I never spoke to him, मैं कभी भी उससे बोली नहीं, बात कभी भी उससे नहीं की। Nor did he speak to me, और ना ही उसने मुझे कभी बात किया। One monsoon day I looked out of my bedroom. एक दिन मैं अपने मानसून, मानसून का दिन था, बरसात का मौसम था, एक दिन मैं अपने बेडरूम के विंडो से, window and started cursing the rain. एक बार मैं अपने बेडरूम के विंडो से बाहर मैं देखी, मानसून का दिन चल रहा, बरसात हो रही थी, और बरसात को कर्स करने लगी, उसको भला बुरा कहने लगी, कोसने लगी। I don't know why I did that because I wasn't even getting wet. मैं तो भीग भी नहीं रही थी, लेकिन पता नहीं क्यों मैं उसके बरसात को श्राप दे रही थी, कोस रही थी, मुझे पता नहीं चल रहा था क्योंकि मैं घर में थी, मैं भीग भी नहीं रही थी, तो भी मैं बरसात को कोस रही थी। That day I couldn't give the beggar and his granddaughter their daily quota of left over. और उस दिन बरसात की वजह से मैं उस भिखारी को और उसकी जो पोती थी उसको जो बचा हुआ खाना दे नहीं पाई। They went hungry I am sure. वे भूखे चले हो गए, मुझे इतना विश्वास था।
However what I saw from my window surprised me. किंतु जो कुछ मैंने अपने विंडो से देखा, जो कुछ भी हमने मैंने खिड़की से देखा, उसे देखकर मैं आश्चर्यचकित रह गई। मैंने क्या देखा? The beggar and the young girl were playing on the road because they are not there were there was no traffic. और मैंने देखा कि जो भिखारी था और जो यंग गर्ल जो उसकी पोती थी, वह दोनों रोड पर खेल रहे थे। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कोई ट्रैफिक नहीं थी, मतलब यातायात पूरी तरह बंद था, बरसात हो रही थी, इसकी वजह से यातायात बंद था, रोड पूरा खाली था, इसलिए वो लोग वहाँ पे खेल रहे थे। They were laughing, clapping and screaming joyously. वे लोग ज़ोर ज़ोर से क्या कर रहे थे? चिल्ला रहे थे, ताली बजा रहे थे और स्क्रीम कर रहे थे, चिल्ला रहे थे, हंस भी रहे थे खुशी के मारे। As if they were in paradise, जैसा कि वे स्वर्ग में हैं, ऐसा वे लोग महसूस कर रहे थे। Hunger and rain did not matter. भूख और जो बरसात थी उनका उसके ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा था, उनसे कुछ लेना देना नहीं था। कभी-कभी ऐसा होता है जब हम खेलने में इतना व्यस्त हो जाते हैं कि भूख का हमें ध्यान ही नहीं था कि हमें भूख लगी है। खेलने के दस पंद्रह मिनट के बाद हमें पता चलता है हमें तो भूख लगी है। चलिए, वैसे वो लोग बहुत ही बिजी थे। They were totally drenched and totally happy. वे लोग पूरी तरह भीग चुके थे, ड्रेंच माने भीगना, पूरी तरह भीग चुके थे लेकिन बहुत ही खुश थे। I envied their zest for life. मैंने उनकी भी ज़िंदगी में जो खुशी देखा, जो उनके जीवन में खुशी देखा, उस खुशी को देख के मुझे जलन होने लगी, ईर्ष्या होने लगी। इनवीड में ईर्ष्या होना, जलन होना। That scene forced me to look at my own life. उसी सीन को देख के मुझे ऐसा लगा कि मुझे अपनी ज़िंदगी में झांक कर देखना चाहिए। I realize I had so many comforts. मैंने महसूस किया कि मेरे पास सारी सुख सुविधाएं हैं। None of these which they had, जो उन लोग के पास नहीं है वह सारी सुख सुविधाएं मेरे पास हैं, वह मैंने महसूस किया। But they had the most important of all assets, one which I lacked. लेकिन उनमें से जो भी है उसमें से एक उनके पास बहुत ही मूल्यवान चीज़ है, संपत्ति है, जो कि मेरे पास नहीं है। They knew how to be happy with life as it was. वे जानते हैं कि ज़िंदगी में जो भी है उससे कैसे खुश रहा जाए। I felt ashamed at myself. मुझे अपने आप पे शर्मिंदगी महसूस हुई। I even started to make a list of what I had and what I did not have. तब मैं स्टार्ट किया, तब मैंने शुरू किया कि मेरी ज़िंदगी में क्या क्या, मेरे पास क्या क्या है या और क्या क्या नहीं है। मैंने एक लिस्ट बनाना, सूची बनाना शुरू किया। I found I had more to be grateful for than most people could imagine. तब मैंने पाया कि मेरे पास तो बहुत ज़्यादा चीज़ें हैं जिसके बारे में लोग केवल कल्पना करते हैं, जो सोचते हैं उनसे भी ज़्यादा चीज़ें मेरे पास थी।
That day I decided to change my attitude. उसी दिन मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं अपना अपना एटीट्यूड, जो अपना नज़रिया है, स्वभाव है, पूरी तरह क्या करूँगी, चेंज कर दूँगी टुवर्ड्स लाइफ। जो ज़िंदगी के प्रति मेरा नज़रिया है वो पूरी तरह चेंज कर दूंगी। Using the beggar as my role model, और उस बेगर को मैं अपना क्या आदर्श मानकर, उस बेगर को मैं अपना आदर्श मानकर अपनी पूरे ज़िंदगी, हाँ जो पूरे ज़िंदगी के प्रति जो मेरा नज़रिया है, स्वभाव है, वह चेंज कर दूंगी। उस दिन मैंने डिसाइड किया। After a long pause I asked Meena how long it had taken her to change. अच्छा मीना, कुछ समय के बाद मैंने एक लंबा सा रुका, कुछ समय के लिए रुकी मैंने और उससे पूछा, मीना तुझे ये चेंज लाने में, तुझे परिवर्तन लाने में कितना समय लगा? Once this realization dawned she said, उसने बोला कि जैसे मुझे रियलाइज़ हुआ तभी शुरू हो गया, तभी से मेरे अंदर चेंजेस शुरू हो गए। It took me almost two years to put the change in into effect, और ये पूरी तरह परिवर्तित हो, परिवर्तन होने में मुझे दो साल लग गए। कोई भी चीज़ ना तुरंत इंस्टेंटली चेंज नहीं होती है, वो टाइम लगता है। तो ये पूरा यहाँ से वहाँ चेंज होने में कितने साल लग गए मुझे? द, दो साल लग गए। And I am always happy, और मैं हमेशा खुश रहती हूँ। I find happiness in every small things, हर छोटी छोटी चीज़ों में मैं खुशियाँ ढूंढ लेती हूँ। In every situation and every person, हर समय में, हर परिस्थिति में और हर पर्सन में मैं हर चीज़ों में खुशियाँ ढूंढ लेती हूँ। Did you give any guru dakshina to your guru, I ask. तभी मैंने पूछ दिया क्या कि जब हाँ क्या तुमने अपने गुरु को कोई गुरु दक्षिणा दिया? क्योंकि उसने अपने जो भिखारी था उसको उसने क्या मान लिया था, आदर्श मान लिया था। मतलब इसने पूछ दिया कि क्या तुमने, मीना से पूछ दिया क्या तुमने अपने गुरु को कोई दक्षिणा दिया? नो, नहीं यार। अनफॉर्चुनेटली, बड़े दुर्भाग्य की बात है, by the time I understood thing he was dead. जब ये सारी चीज़ें मुझे समझ में आई तब तक वह मर चुका था, मतलब वो भिखारी दुनिया को छोड़ के जा चुका था जब तक ये सारी चीज़ें मुझे समझ में आई। ये कौन कह रहा है? मीना करी। But I sponsored his granddaughter to a boarding school as a mark of respect to him. लेकिन उसके इज्जत सम्मान के लिए मैंने उसकी ग्रैंड डॉटर जो उसकी पोती थी उसका नाम बोर्डिंग स्कूल में लिखवा दिया, उसका एडमिशन मैंने बोर्डिंग स्कूल में करा दिया है। मतलब किसके रिस्पेक्ट में, जो भिखारी था उसके रिस्पेक्ट में मैंने उसका एडमिशन करा दिया, मैंने गुरु दक्षिणा मतलब इस तरह से उसने दे दिया। इस तरह यह पार्ट देखिए कितना मज़ेदार था। मुझे उम्मीद है आपको ये पार्ट की मीनिंग जो भी मैं समझाने की कोशिश किया, अर्थ ट्रांसलेशन आपको समझ में आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करिए। यदि अभी भी आपको कुछ डाउट रहे तो मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा। Thank you.